हेलो और वल्कम बेक्टो मैं चैनल तो आज मैं शोल्डर्स करने वाला हूं तो आएए देखते हैं मैं क्या-क्या सेट्स लगाता हूं आज की दिन तो first मैं जो shoulder करने जा रहा हूँ वो military press है 12 into 4 का सेट्स लगा रहा हूँ मैं और burble के साथ आप देख सकते हूँ तो ये मेरा पहला exercise है आज के लिए उसके बाद मैं जाओंगा दूसरे वाले exercise जो की dumbbell के साथ है dumbbell press तो that's start तो ये है मेरा dumbbell press का सेट ये भी 12 into 4 कर रहा हूँ मैं सादा weight तो लगाता नहीं हूँ as you guys know मैं हलके weight ही लगाता हूँ ताकि techniques वगरा properly मैं follow कर सकूँ इसके बाद मैं लगा रहा हूँ front brace dumbbell के साथ 12 into 4 और ये बहुत effective exercise है मैं इसमें 5 kg का weight ही ले रहा हूँ इसके बाद मैं इसको 7 kg तक मैं increase करूँगा और ये ही मेरा weight होगा आज के लिए इसके बाद मेरा जो exercise होगा वो dumbbell के साथ ही है side lateral raise 12 into 4 का सेट में कर रहा हूँ इसमें भी ये बहुत effective है थोड़ा सट tough है ये मेरे लिए क्योंकि जो elbows है वो उपर नहीं जाता मेरा तो बहुत try करता हूँ properly करूँ बर थोड़ा बहुत miss हो जाता मेरा बर ठीक है देरे देरे आएगा जो भी अभी तो beginner हूँ तो उसके बाद मैं करने जा रहा हूँ shoulder upright row 12 into 4 sets और ये भी एक बहुती मज़िदार shoulder exercise है उससे बहुत अच्छा pump पाता है मैं इसमें भी जादा weight नहीं ले रहा हूँ जितना मैं ले सिपता हूँ उतना ही ले रहा हूँ ताकि कोई problem ना शोल्डर injuries बगर ना हो ये मेरा last exercise है इसे जो की shrugs है ये तो ऐसे difficult है मेरे लिए बट फिर भी मैं करता हूँ क्योंकि करना ज़रूरी है तो guys अगर आपको अच् लाइक शेयर और कमेंट जरूर करें थैंक यू